Hi guys, आपको हमारे चैनल NEXT India पर पुनः स्वागत है। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज हम तीस बहुत ही महत्वपूर्ण नदी से बनने वाले क्वेश्चन के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो आप वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। यदि आपको जवाब इसका पहले से पता होगा तो आप इसे का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर ले तथा उसके बगल में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर ले, ताकि हमारे तरफ से आने वाले सुबह तथा शाम का अपडेट्स आपको जल्दी प्राप्त हो जाए। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट तथा शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ फाइल पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल पर आपको सारे के सारे वीडियो एक साथ मिल जाएंगे, जो कि सुबह में करंट अफेयर्स एनालिसिस के साथ पढ़ाया जाता है, तथा इसका भी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर आज हम दे देंगे, तो आप वहां पर जाएं तथा पीडीएफ को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर लें। चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का पहला प्रश्न। आज का सेशन का पहला प्रश्न है, हिमालय पार की नदियां हैं, तो हिमालय पार की कौन सी नदी है? इसका जवाब है ऑप्शन बी, ब्रह्मपुत्र, सिंधु तथा सतलज सतलज हिमालय पार की नदियां हैं। आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? तो नदियों की लंबाई की सही अवरोही क्रम है का सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि ब्रह्मपुत्र, गंगा, उसके बाद गोदावरी तथा उसके बाद नर्मदा। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, सिंधु सिंधु नदी की लंबाई उतनी ही है जितनी कि ब्रह्मपुत्र नदी की, तो यह लंबाई कितनी है? इसके लिए आपके लिए ऑप्शन है सत्ताईस सौ किलोमीटर, उनतीस सौ किलोमीटर, तीन हजार किलोमीटर तथा तैंतीस सौ किलोमीटर। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि उनतीस सौ किलोमीटर। उनतीस सौ किलोमीटर सिंधु नदी तथा ब्रह्मपुत्र नदी दोनों की लंबाई है, यानी सिंधु नदी और ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई लगभग बराबर है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? तो भारत की बृहत्तम नदी गंगा है, यानी इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। ऐसे तो भारत की सबसे बृहत्तम नदी ब्रह्मपुत्र नदी कहलाती है, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम भारत में न होकर तिब्बत में है, जिस वजह से यह भारत की बृहत्तम नदी न होकर भारत की बृहत्तम नदी में गंगा आती है, क्योंकि गंगा का उद्गम स्थान भारत में उत्तराखंड में है। इस वजह से इस भारत गंगा नदी को भारत का बृहत्तम नदी कहा जाता है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, वे दो प्रमुख नदियां कौन सी है जो अमरकंटक पठार से निकलती है परंतु अलग अलग दिशाओं में बहती है? तो इसका सही आंसर है नर्मदा तथा सोन, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नर्मदा और सोन वे दो प्रमुख नदियां हैं जो अमरकंटक पठार से ही निकलती है, लेकिन दोनों अलग अलग दिशाओं में बहती है, यानी नर्मदा सोन के विपरीत तथा सोन नर्मदा के विपरीत बहती है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र जहां एक जगह मिलते हैं तो उनकी संयुक्त जलधारा को मेघना के नाम से जाना जाता है, यानी इसका आंसर है ऑप्शन सी सही आंसर है इसका। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, दामोदर नदी कहां से निकलती है? तो दामोदर नदी कहां से निकलती है, इसके इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि छोटा नागपुर पठार से। छोटा नागपुर पठार से दामोदर नदी का उद्गम होता है, यानी इस दामोदर नदी वहां से निकलती है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण, यानी उसकी प्यूरिटी के कारण, शुद्धता के कारण दक्षिण दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है? तो कावेरी नदी को इतना शुद्ध और पवित्र होने के कारण कावेरी कावेरी नदी को दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है, यानी इसका सही आंसर है ऑप्शन डी। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यानी महाबल महाबलेश्वर के समीप कृष्णा नदी का उद्गम स्थल माना जाता है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो इन ऑप्शन में से ऐसा कौन सा नदी है जो कि उत्तर से दक्षिण न होकर दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी कि बेतवा। बेतवा नदी एक ऐसा नदी है जो कि दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस नदी को बिहार का शोक नदी कहा जाता है? तो बहुत ही उथल पुथल यानी यह जिगजैग होने के कारण नदी उथल पुथल मचाए रहती है, यानी यह है कोसी नदी। बिहार का कोसी नदी बिहार का शोक नदी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यह जिगजैग होने के कारण बहुत ही बहुत ही हुड़दंग मचाए रहती है, मतलब बहुत ही इसमें से बाढ़ आने की संभावना या बहुत ज्यादा बाढ़ आने से क्षति हो जाती है, जिसकी वजह से बिहार का शोक नदी कोसी नदी को कहा जाता है। अब है आपके लिए अगला प्रश्न, आपके लिए अगला प्रश्न है, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम उद्गम स्रोत स्थित है? तो सिंधु भी तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से ही उद्गम होता है, सतलज भी वहीं से उद्गम होता है तथा ब्रह्मपुत्र भी तिब्बत के मानसरोवर झील के पास से ही उद्गम होता है। यानी इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी, यानी सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र तीनों में तीनों नदी तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से उद्गम होती है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाला नदी कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा नदी माजुली द्वीप का माजुली का निर्माण करने वाला नदी है ब्रह्मपुत्र। माजुली नदी द्वीप असम में है, इसका निर्माण ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा होती है। वही ब्रह्मपुत्र नदी जिसका निर्माण जिसका उद्गम तिब्बत के मानसरोवर झील के पास है, जो कि भारत में उनतीस सौ किलोमीटर रेंज की मतलब दूरी की नदी बनाई हुई है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नदी बंगाल का शोक नदी कहलाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि दामोदर नदी। दामोदर नदी बंगाल की शोक नदी कहलाती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला प्रश्न है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो इसका सही आंसर है त्र्यंबक गांव। त्र्यंबक गांव में गोदावरी नदी का उद्गम स्थल माना जाता है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, वैन गंगा तथा पैन गंगा किसकी सहायक नदी है? ऐसे गंगा देखने से तो लगता है कि गंगा नदी की सहायक है, लेकिन वास्तव में यह गंगा नदी की सहायक नदी न होकर यह गोदावरी नदी का सहायक नदी है। यानी इसका सही आंसर है ऑप्शन ए। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, आपके लिए अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक नदी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी महानदी। महानदी को उड़ीसा का शोक नदी कहा जाता है। हम लोग शोक नदी के बारे में तीन राज्य के बारे में जाने हैं, बंगाल की शोक नदी, बिहार की शोक नदी तथा उड़ीसा की शोक नदी। आप इसे ध्यान से रखिएगा, यह एग्जाम व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, यह किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है, आप इसे ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियां कहां से निकलती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी अमरकंटक पहाड़ी से। अमरकंटक पहाड़ी से महानदी तथा सोन नदी तथा सोन नर्मदा नदी तीनों नदियों का उद्गम होती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसी नदी है जो एस्चुअरी का निर्माण नहीं करती है, यानी एस्चुअरी नहीं बनाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि महानदी।
महानदी एक ऐसी नदी है जो एस्चुअरी का निर्माण नहीं करती है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम तथा मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र भारतीय क्षेत्र में स्थित है, यह कौन सा नदी है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी यानी कि गोदावरी नदी। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, आपके लिए अगला प्रश्न है कावेरी नदी का उद्गम स्रोत है यानी कहां पर है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी कि ब्रह्मगिरी पहाड़ियों में, ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से कावेरी नदी का उद्गम होता है। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, आपके लिए अगला प्रश्न है सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यानी कि गंगा तथा ब्रह्मपुत्र। सुंदरवन का डेल्टा से गंगा तथा ब्रह्मपुत्र नदी बनाती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः स्थित है। आपके लिए इसके लिए ऑप्शन दिया गया है नेपाल तथा तिब्बत में, तिब्बत तथा सिक्किम में, उत्तर प्रदेश तथा तिब्बत में तथा उत्तराखंड तथा तिब्बत में। तो आप इसके इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि उत्तराखंड तथा तिब्बत में। ऐसे भी हमने पहले बता दिया है कि उत्तराखंड में गंगा गंगा का उद्गम उत्तराखंड से होता है तथा ब्रह्मपुत्र का उद्गम तिब्बत के मानसरोवर झील के पास से होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि उत्तराखंड तथा तिब्बत। अब आपके लिए अगला प्रश्न है दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि नर्मदा नदी। ड्रिफ्ट वैली से बहने वाली यानी ड्रिफ्ट वैली वैली यानी घाटी से बहने वाली नदी नर्मदा नदी दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को दो भागों में विभाजित करती है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन है? तो इसका सही आंसर है गोदावरी। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है गोदावरी नदी, यानी इसका सही आंसर है ऑप्शन ए गोदावरी नदी। अब आपके लिए अगला प्रश्न है निम्नलिखित नदियों में से भारत में किस पर सबसे लंबा सड़क सेतु है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि गंगा। गंगा नदियों पर भारत गंगा नदी पर भारत में सबसे लंबा सड़क सेतु है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कौन सी नदी भेड़ा घाट के समीप कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है? तो कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण नर्मदा नदी करती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी कि नर्मदा नदी। अब आपके लिए अगला प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए यानी कि पद्मा। पद्मा के नाम से गंगा नदी को बांग्लादेश में जाना जाता है। अब आपके लिए आज का अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा एक विनाशक नदी है? तो विनाशक नदी वही नदी हो सकता है जो शोक नदी के नाम से जाना जाता है। तो इस चारों ऑप्शन में कौन सा शोक नदी है, आप इसे ध्यान से पहचानिए तथा उसके बाद जवाब दीजिए। देखते हैं पांच सेकंड में अपना जवाब कौन पहले अपना ऑप्शन में लिखता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कोसी नदी। कोसी नदी जो बिहार का शोक नदी कहलाती है, इन चारों ऑप्शन में एक विनाशक नदी है। तो यह था आज का हमारा तीस क्वेश्चन का नदी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा उसके बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। यदि वीडियो अच्छा लगे तो शेयर जरूर कीजिएगा। यदि आपके पास व्हाट्सएप तथा फेसबुक तथा टेलीग्राम से जुड़े एजुकेशन रिलेटेड जुड़े ग्रुप होंगे तो उस पर शेयर जरूर कीजिएगा ताकि अपने साथ साथ दूसरे अपने दोस्तों को भी लाभ करवा सके। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर सभी जगह फॉलो कर सकते हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पर जाएं तथा टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा तथा सुबह के पर डे का करंट अफेयर्स के पीडीएफ आपको वहां पर अवेलेबल रहता है। चलिए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें ताकि लोग खास करके महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।